Welcome back everyone, welcome to civil services study practice set number ये 102 है। ये टेस्ट सीरीज UPPSC PCS के चले प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम Current Affairs के प्रश्नों पर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। 20 प्रश्न है इसमें। क्वेश्चन नंबर वन है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य 21 हवाई अड्डों वाला भारत का पहला राज्य बनने वाला है? बिहार, उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु, हरियाणा। इसका आंसर उत्तर प्रदेश बी है इसका आंसर। तो उत्तर प्रदेश 21 हवाई अड्डों वाला भारत का पहला राज्य बनने के लिए तैयार है। वर्ष 2014 में उत्तर प्रदेश में केवल 6 हवाई अड्डे थे। अब राज्य में 10 हवाई अड्डे हैं, जिनमें अयोध्या में नव उद्घाटन हवाई अड्डे भी शामिल हैं। तो यूपी का नाम याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। उत्तर प्रदेश नागरिक उड्डयन प्रोत्साहन नीति का शुभारंभ किस वर्ष किया गया था? यहाँ स्पेस है, ये किया गया था वर्ष 2017 में। ए है इसका आंसर। इन सभी टेस्ट का फुल टेस्ट सीरीज प्राप्त कर सकते हैं, नंबर इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके। देखिए, उत्तर प्रदेश की नागरिक उड्डयन प्रोत्साहन नीति वर्ष 2017 में शुरू की गई थी और इसका इरादा राज्य में इस क्षेत्र के विकास के लिए आवश्यक दिशा प्रदान करना है। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए। हाल ही में भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक ने निम्नलिखित में से किस राज्य में पी एम ए वाई जी के कार्यान्वयन में अनियमितताओं की सूचना दी है? यह हुआ है एमपी में, मध्य प्रदेश में। तो भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक ने मध्य प्रदेश में प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के कार्यान्वयन में अनियमितताओं की सूचना दी है। ठीक है, प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत एक उप योजना है। प्रधानमंत्री आवास योजना जो कि शुरू की गई थी 2015 में। ठीक है, इससे पहले उस योजना को इंदिरा आवास योजना के नाम से जाना जाता था, जो उन्नीस सौ पचानवे में शुरू हुई थी इंदिरा आवास योजना। बाकी सीएजी नियंत्रक और महालेखा परीक्षा की बात करें तो भारत के संविधान का अनुच्छेद एक सौ अड़तालीस सीएजी के लिए एक स्वतंत्र कार्यालय का प्रावधान करता है और यह भारत की सर्वोच्च लेखा परीक्षा संस्था है। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण किस वर्ष शुरू की गई थी? जो कि प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत एक उप योजना है, इसको शुरू किया गया था वर्ष 2016 में। बी है इसका आंसर। तो प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण को वर्ष 2016 में शुरू किया, किया गया और इसमें शामिल जो मंत्रालय है वो है ग्रामीण विकास मंत्रालय। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। अडाणु अडाणी समूह के गोला बारूद विनिर्माण परिसर का उद्घाटन उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस जिले में किया गया? ये किया गया कानपुर में। सी है इसका आंसर। देखिए, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कानपुर के साड़ा में रक्षा गलियारे में अडानी समूह के गोला बारूद विनिर्माण परिसर का उद्घाटन किया। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए, निम्नलिखित में से कौन सा स्थान उत्तर प्रदेश के रक्षा औद्योगिक गलियारे में शामिल नहीं है पूछ रहा है। उत्तर प्रदेश के रक्षा औद्योगिक गलियारे में शामिल है लखनऊ, चित्रकूट, आगरा, अलीगढ़ भी, अंबेडकर नगर इसमें नहीं है, तो यही आंसर है, डी है इसका आंसर। देखिए, यह एक महत्वाकांक्षी परियोजना है जिसका उद्देश्य है भारतीय एरोस्पेस और रक्षा क्षेत्र की विदेशी निर्भरता को कम करना। इसमें छह नोड्स होंगे, आगरा, अलीगढ़, कानपुर, चित्रकूट, झांसी और लखनऊ। ठीक है, तो लखनऊ कानपुर दोनों हैं इसमें, लेकिन अंबेडकर नगर नहीं है। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए, केंद्रीय मृदा लवणता मृदा लवणता अनुसंधान संस्थान निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? उत्तराखंड में नहीं है, उत्तर प्रदेश में नहीं है, राजस्थान में नहीं है, यह है हरियाणा में, हरियाणा के करनाल में। यह संस्थान करनाल हरियाणा में स्थित है और इसकी स्थापना हुई थी 1969 में। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए, डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन का 28 सितंबर 2023 को चेन्नई में निधन हो गया। उनके जीवन काल में उन्हें निम्नलिखित में से किन किन पुरस्कारों से सम्मानित किया गया था? पद्म विभूषण, अल्बर्ट आइंस्टाइन विश्व विज्ञान पुरस्कार, रेमन मैग्सेसे पुरस्कार, ये सारे के सारे इनको तीनों मिले। पद्मश्री भी मिला, पद्म भूषण भी मिला, पद्म विभूषण भी मिला। इसके अतिरिक्त रेमन मैग्सेसे इनको मिला, अल्बर्ट आइंस्टाइन विश्व विज्ञान पुरस्कार मिला, सारे के सारे मिले। हरित क्रांति के जनक के रूप में इनको जाना जाता है, रहेगा भी। देखिए, भारत की हरित क्रांति के जनक डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन ने भारत को कृषि में आत्मनिर्भर बनाने के साथ आधुनिक बनाया। उन्हें मरणोपरांत हाल ही में भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया। स्वामीनाथन को कई प्रतिष्ठित पुरस्कार प्राप्त हुए, जिनमें 1961 में मिला उन्हें शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार, दस वर्षों के बाद उन्नीस सौ इकहत्तर में मिला रेमन मैग्सेसे पुरस्कार, फिर उन्नीस सौ छियासी में उनको मिला अल्बर्ट आइंस्टाइन विश्व विज्ञान पुरस्कार। इसके साथ ही पद्मश्री मिला उन्नीस सौ सड़सठ में, पद्म भूषण मिला उन्नीस सौ बहत्तर में, और इन तीनों में सबसे बड़ा मिला पद्म विभूषण 1989 में। क्वेश्चन नंबर दस पर अजय रामसर स्थल को किस देश के रामसर शहर के नाम पर रखा गया है? इराक के रामसर शहर के नाम पर, कजाकिस्तान के रामसर शहर के नाम पर, ईरान के रामसर शहर के नाम पर या सीरिया के रामसर शहर के नाम पर? प्रश्न ऐसे भी पूछा जा सकता है, इसका आंसर है ईरान के रामसर शहर के नाम पर, सी है इसका आंसर। देखिए, रामसर स्थल जो है वो रामसर अभिसमय के तहत अंतर्राष्ट्रीय महत्व की आर्द्रभूमि है, जिसे वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर में यूनेस्को द्वारा स्थापित एक अंतर सरकारी पर्यावरण संधि आर्द्रभूमियों पर अभिसमय के रूप में जाना जाता है और इसका नाम ईरान के रामसर शहर के नाम पर रखा गया, जहां उस वर्ष सम्मेलन पर हस्ताक्षर किए गए थे। क्वेश्चन नंबर इलेवन पर आ जाइए, भारत फल और सब्जियों के उत्पादन में विश्व में कौन से स्थान पर है? फल और सब्जियों के उत्पादन में भारत है दूसरे स्थान पर, प्रथम स्थान पर है चीन, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
देखिए, भारत चाइना के बाद फल और सब्जियों के उत्पादन में दूसरे स्थान पर है, तो प्रथम स्थान पर हो गया चीन। क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किस राज्य में विशेष रूप से कमजोर जनजातीय समूहों की संख्या सबसे अधिक है? पार्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स सबसे ज़्यादा कहाँ पर है बताइए? सबसे ज़्यादा इनकी संख्या है उड़ीसा में, प्रथम स्थान पर उड़ीसा के बाद है आंध्र प्रदेश। भारत में पिछहत्तर पी वी टी जी हैं, जिससे सबसे अधिक, जिसमें सबसे अधिक तेरह हैं उड़ीसा में, इसके बाद बारह हैं आंध्र प्रदेश में। पीवीटीजी एक अनुसूचित जनजाति अथवा अनुसूचित जनजाति के उस वर्ग का उपवर्गीकरण है जिसे नियमित अनुसूचित जनजाति की तुलना में अधिक असुरक्षित माना जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर आ जाइए। मिशन वन धन केंद्र, वन धन मिशन वन धन केंद्र सरकार द्वारा निम्नलिखित में से किस वर्ष शुरू किया गया? वर्ष दो हज़ार बीस में, इक्कीस में, बाईस में या तेईस में? मिशन वन धन ये शुरू किया गया वर्ष दो हज़ार इक्कीस में, तो ऑप्शन नंबर बी है इसका आंसर। संकल्प से समृद्धि पहल, जिसे मिशन वन धन के रूप में भी जाना जाता है, को केंद्र सरकार द्वारा भारत की आदिवासी आबादी के लिए एक स्थायी आजीविका सुनिश्चित करने के प्रधानमंत्री के उद्देश्य के अनुरूप वर्ष 2021 में प्रस्तुत किया गया था। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किस उच्च न्यायालय ने हाल ही में फैसला सुनाया है कि गर्भावस्था के आधार पर महिलाओं को रोजगार से इनकार नहीं किया जा सकता? यह है उत्तराखंड हाईकोर्ट, ये है इसका आंसर, जो है उत्तराखंड के नैनीताल में। देखिए, उत्तराखंड उच्च न्यायालय ने फैसला सुनाया है कि गर्भावस्था के आधार पर महिलाओं को रोजगार देने से इनकार नहीं किया जा सकता। इसने गर्भवती महिलाओं को सरकारी पदों के लिए पात्र होने से रोकने वाले नियम को पलट दिया। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए। अनुच्छेद इक्कीस के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। दो कथन है यहाँ पर, कौन सा इसमें सही होगा? अनुच्छेद इक्कीस घोषणा करता है कि कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अलावा किसी भी व्यक्ति को उसके जीवन या व्यक्तिगत स्वतंत्रता से वंचित नहीं किया जा सकता और यह अधिकार नागरिकों और गैर नागरिकों दोनों के लिए उपलब्ध है। भारतीय संविधान में मूल अधिकार जो हैं बारह से पैंतीस तक इंपॉर्टेंट है। कौन से उसमें भारतीय नागरिकों के लिए, कौन से विदेशियों के लिए, कौन से दोनों के लिए, ये सब पूछ लेता है। तो आर्टिकल ट्वेंटी वन तो दोनों के लिए है, ठीक है, सी है इसका आंसर। देखिए, अनुच्छेद इक्कीस कहता है कि किसी भी व्यक्ति को विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अतिरिक्त उसके जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार से वंचित नहीं किया जा सकता। यह अधिकार नागरिकों और गैर नागरिकों दोनों के लिए उपलब्ध है। जीवन का अधिकार केवल पशु अस्तित्व या जीवन जीवित रहने तक ही सीमित नहीं है, बल्कि इसमें मानवीय गरिमा के साथ जीने का अधिकार और जीवन के वे सभी पहलू शामिल हैं जो मनुष्य के जीवन को सार्थक, पूर्ण और जीने लायक बनाते हैं।
क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पर आ जाइए। अटल कायाकल्प और शहरी परिवर्तन मिशन यानी अमृत मिशन को किस वर्ष लॉन्च किया गया था? वर्ष 2015 का है ये, बी है इसका आंसर। आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय द्वारा जून 2015 में अमृत मिशन शुरू किया गया और इसका उद्देश्य यह सुनिश्चित करना है कि हर घर में पानी की सुनिश्चित आपूर्ति और सीवेज कनेक्शन के साथ नल की पहुँच हो। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, पीएम आवास योजना या प्रधानमंत्री आवास योजना कब शुरू की गई थी? तो इंदिरा आवास योजना जो कि उन्नीस सौ पचासी में शुरू की गई, उसका नाम बदलकर ही 2015 में प्रधानमंत्री आवास योजना या पीएम आवास योजना कर दिया गया। तो वर्ष 2015 डी है इसका आंसर। आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय ने जून 2015 में, 25 जून 2015 को प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी की शुरुआत की और यह पात्र शहरी गरीबों के लिए पक्का घर सुनिश्चित करके झुग्गी वासियों सहित शहरी गरीबों के बीच शहरी आवास की कमी को संबोधित करता है। इसके एक साल बाद वर्ष 2016 में प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण भी शुरू की गई। क्वेश्चन नंबर एटीन पर आ जाइए। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू निम्नलिखित में से किस राज्य में केंद्र शास, केंद्र सरकार के हॉलिडे होम की आधारशिला रखेंगी? कहाँ बनेगा ये हॉलिडे होम सेंट्रल गवर्नमेंट का? ये बनेगा उड़ीसा में। सी है इसका आंसर। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू उड़ीसा के रायरंगपुर में केंद्र सरकार के हॉलिडे होम की आधारशिला रखेंगी। रायरंगपुर। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पर आ जाइए। भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के अनुसार एक वर्ष के केंद्रीय बजट को वार्षिक वित्त विवरण कहा जाता है? देखिए, बजट शब्द का उल्लेख भारतीय संविधान में कहीं नहीं है, लेकिन वार्षिक वित्त विवरण है अनुच्छेद 112 में। ए है इसका आंसर। तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 112 के अनुसार एक वर्ष के केंद्रीय बजट को वार्षिक वित्त विवरण कहा जाता है। यह एक वर्ष में सरकार की अनुमानित प्राप्तियों और खर्चों का विवरण है। ठीक है, यानी चालू वर्ष के एक अप्रैल को शुरू होता है और अगले वर्ष के इकतीस मार्च को समाप्त होता है। क्वेश्चन नंबर बीसवा प्रश्न, अंतिम प्रश्न है, उत्तर प्रदेश रक्षा औद्योगिक गलियारे का उद्घाटन किस वर्ष किया गया? उत्तर प्रदेश रक्षा औद्योगिक गलियारे का उद्घाटन किया गया वर्ष 2018 में। सी है इसका आंसर। देखिए, यह एक महत्वाकांक्षी परियोजना है जिसका उद्देश्य भारतीय एरोस्पेस और रक्षा क्षेत्र पर विदेशी निर्भरता को कम करना है। इसका उद्घाटन वर्ष 2018 में हुआ था। तो 20 प्रश्न थे, कुछ इसमें ऐसी योजनाएँ जो पाँच से छः वर्ष पुरानी है, लेकिन एग्जाम में वो पूछी ही जाती हैं, तो इनकी प्रैक्टिस कर लीजिएगा एक से दो बार। धन्यवाद।